इस मुहिम को मैं बहुत एक स्वच्छ राज और सफल राजनीति के क्षेत्र में बहुत अच्छी तरीके से देखती हूँ। मैं चाह मैं AIPPA को बहुत बहुत धन्यवाद करना चाहती हूँ कि आप विकास की बात करते हैं और लोगों के बीच में ये संदेश फैला रहे हैं कि आप एक राजनीति को एक अच्छी और स्वच्छ छवि देने की कोशिश कर रहे हैं। यहाँ की जनता क्या, हमारे देश की जनता बहुत गरीब है। बहुत से गरीब तो तबके के लोग हैं जिनको जो मूलभूत उनकी जो सुविधाएँ हैं, जैसे चिकित्सा की सुविधा उन तक नहीं पहुँच पाती हैं। ऐसी बहुत सी हमारी गर्भवती महिलाएँ हैं, ऐसे हमारे बहुत से नौनिहाल बच्चे हैं या हमारे बड़े बुजुर्ग हैं जो बहुत दूर दराज के इलाकों में रहते हैं और उनको चिकित्सा की सुविधाएँ नहीं मिल पाती हैं।
नमस्कार, मैं नूर, आप देख रहे हैं AIPPA. AIPPA यानी All India Progressive Politics Association, एक ऐसा संगठन जो बात करता है कि राजनीति को प्रोग्रेसिव कैसे किया जाए, यानी वे सभी मुद्दे जो जनता के मुद्दे हैं, जन सरकार के मुद्दे हैं, उन मुद्दों को उजागर कैसे किया जाए। आजकल देश में राजनीति होती है, लेकिन राजनीति धर्म और जात पे होती है, हिंदू और मुस्लिम पे होती है, राजनीति विकास के मुद्दों पे नहीं होती है। AIPPA का मकसद है कि देश में राजनीति हो तो विकास के मुद्दों पे राजनीति हो। तो आज इसी कड़ी में हमारे साथ मौजूद है डॉक्टर नीतू कनौजिया जी, जो मंझनपुर विधानसभा से बीएसपी के प्रत्याशी है। तो सबसे पहले नीतू जी, AIPPA के मंच पर आपका बहुत बहुत स्वागत है।
धन्यवाद।
जी आ, मैम एक बात बताइए कि अगर कोई आम आदमी जानना चाहे कि कौन सी पार्टी लोकतांत्रिक है तो वो कैसे डिसाइड करेगा?
देखिए, धर्म और जाति के नाम पे कोई भी अगर राजनीति करता है तो आप उसे बिल्कुल भी आप स्वीकार न करिए।
जी।
धर्म और राजनीति को छोड़ करके आप जो आपसे शिक्षा की बात करें, रोजगार की बात करें, महिलाओं के मान सम्मान की बात करें और जनता की मूलभूत सुविधाओं की बात करें, विकास करने की बात करें, उसी पार्टी को आप स्वीकार करिए और उसी पार्टी को आप वोट करिए। इस तरीके की राजनीति एक सफल और स्वच्छ राजनीति है।
जी आ, आप एक महिला हैं और ख़ास करके मंझनपुर की बात करें तो महिलाएं यहाँ पे कितनी सुरक्षित है अभी वर्तमान समय में?
देखिए, महिलाएं तो कहीं भी नहीं सुरक्षित हैं, चाहे हम किसी की भी बात करें। महिलाओं का मान सम्मान और महिलाओं के अंदर जो आत्मविश्वास था वो सिर्फ हमने अपनी परम आदरणीय बहन कुमारी मायावती जी के शासनकाल में ही पाया है। उस अभी तक जितने भी कांड हुए हैं, आप किसी मैं किसी चीज़ का नाम नहीं लूँगी, किसी कांड का नाम नहीं लूँगी, वो सबको पता है कि जिस तरीके से महिलाओं के साथ बदसलूकी की गई, हमारे बच्चों के साथ बद बालिकाओं के साथ बदसलूकी की गई, उनके साथ जो भी किया गया, रात में उनके शव को जला दिया गया, उनके माता पिता को देखने नहीं दिया गया। तो ये सब चीज़ें बातें दोहराने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि जनता को सभी चीज़ें पता हैं। तो हम ये चाहते हैं कि आप सभी लोग बहन मायावती जी को याद करिए, उनके शासनकाल को याद करिए, क्योंकि उनके शासनकाल में अगर किसी बहन बेटी को 12 बजे रात में भी बाहर निकलने की ज़रूरत पड़ती थी, कोई आवश्यक कार्य पड़ता था, तो हमारी बहन बेटियां ये नहीं सोचती थी कि हमें कोई दिक्कत है या कोई दिक्कत महसूस होगी। तो वो ये सोचती थी कि हमारी बहन जी का राज्य है और हमारे मान सम्मान पूर्ण तरीके से सुरक्षित है, वो बाहर निकल के अपने आवश्यक कार्य पूरी तरीके से करती रहती थी।
जी आ, मैम आप एक पेशे से डॉक्टर हैं, तो राजनीति में अचानक क्यों आना हुआ?
मैं पेशे से डॉक्टर हूँ और मैंने देखा है यहाँ पे जब से मैं इस क्षेत्र में आई हूँ, मैंने देखा यहाँ की जनता बहुत गरीब है। यहाँ की जनता क्या, हमारे देश की जनता बहुत गरीब है। बहुत से गरीब तो तबके के लोग हैं जिनको जो मूलभूत उनकी जो सुविधाएँ हैं, जैसे चिकित्सा की सुविधा उन तक नहीं पहुँच पाती हैं। ऐसी बहुत सी हमारी गर्भवती महिलाएँ हैं, ऐसे हमारे बहुत से नौनिहाल बच्चे हैं या हमारे बड़े बुजुर्ग हैं जो बहुत दूर दराज के इलाकों में रहते हैं और उनको चिकित्सा की सुविधाएँ नहीं मिल पाती हैं। मैंने चिकित्सा के क्षेत्र में कार्य करते हुए ये देखा है कि हमारी जनता इतनी गरीब तबके की है कि उसको उसके बीच में जाकर के विकास करने की, उनमें विकास की गंगा बहाने की ज़रूरत है। हमारी जनता को, हमारी सामान्य जनता को मूलभूत सुविधाओं की ही आवश्यकता है। उनके बीच में जिस तरीके की जा कर के मैंने देखा और मैंने चिकित्सा से जुड़े हुए क्षेत्र में जा कर के जब देखा तो मुझे लगा कि उनके बीच में जा कर के उनका प्रतिनिधित्व करके उनका अगर उनके बीच में कार्य किया जाए इस तो बहुत ज़्यादा अच्छा होगा। और ये एक मंच है, राजनीति एक ऐसा मंच है कि उसी के माध्यम से आप उनके बीच में जा करके और उनका प्रतिनिधित्व करके आप उनका कार्य कर सकते हैं।
जी, अभी आप मंझनपुर से विधानसभा में प्रत्याशी है बीएसपी की तरफ से, तो आपके प्रमुख मुद्दे कौन-कौन से हैं जिन जीतने के बाद जिनका आप विकास करेंगे?
हमारी पार्टी कोई वादा नहीं करती है, हम सिर्फ विकास की बात करते हैं और हम काम करके दिखाने में विश्वास रखते हैं। और हम अपनी सरकार बनाने जा रहे हैं और हम अपनी जनता को ये विश्वास दिलाना चाहते हैं, आपकी ये बहन बेटी अपने सभी लोगों को ये विश्वास दिलाना चाहती है कि मैं शिक्षा के क्षेत्र में, रोजगार के क्षेत्र में, अपने माँ बहनों के मान सम्मान के क्षेत्र में और जो भी मूलभूत सुविधाएं हैं उनका संविधान के अंतर्गत हम लोग रह करके और सभी लोगों के विकास की कार्य करने की कोशिश करेंगे।
जी, जैसे कि मैम अभी कुछ दिनों से पहले हम लोग क्षेत्र में ही है, जहाँ भी जाते हैं ख़ास करके दलित बस्ती में अगर जाते हैं तो वो लोग यही कहते हैं कि कोई भी नेता हो सिर्फ हमको वोट बैंक के लिए इस्तेमाल करती है, तो इस बात में कितनी सच्चाई है? क्या आप जीतेंगे तो इनका विकास करेंगे या फिर अभी तक उनकी स्थिति यही रहेगी फिर भी?
नहीं, ऐसा नहीं होगा, क्योंकि हम इस अगर हम खास करके जनपद की बात करें तो हम जानते हैं कि इस जनपद को बनाने का श्रेय हमारी परम आदरणीय बहन कुमारी मायावती जी को ही जाता है और इस मंझनपुर मुख्यालय को बनाने का सारा श्रेय उन्हें ही जाता है। और हाँ, मैं अपने तरफ से और अपनी बहन जी की तरफ से इस जनता को, अपनी सम्मानित जनता को ये विश्वास दिलाना चाहती हूँ कि पिछली सरकारों ने जो गलतियाँ की हैं वो हम नहीं करेंगे। हमने जिस तरीके से अपनी बहन जी के पूर्ववत के शासनकाल में इस गंग, इस देश, इस क्षेत्र में जनता को विकास और सुविधाएं दी हैं, हम उन उससे आगे बढ़ कर के ही उसको पूरा करने की कोशिश करेंगे और उनके लिए हमेशा संघर्षरत रहेंगे।
जी, क्या लगता है कि इस बार मंझनपुर की जनता अपना प्यार लुटाएगी, यानी यूँ कहें कि अगर शब्दों में कहें कि आपको सेवा करने का मौका देगी?
बिल्कुल, मुझे पूर्ण विश्वास है कि मेरी सम्मानित जनता, मेरे समर्थक, मेरे सभी साथी मेरा पूरा सहयोग करेंगे और बहन जी के हाथों को 2022 में फिर से मजबूत करेंगे।
अच्छा, आखिरी एक सवाल है AIPPA के लिए, जिस मुहिम से हम आपसे बात करते हैं ये बेसिकली विकास की बात करते हैं, जहां पूरे देश में धार्मिक, राष्ट्रवाद, क्षेत्रवाद, भाषावाद पे राजनीति होती है, वहाँ पे AIPPA का मकसद है कि विकास की बातें हो, यानी आम जनता की बातें हो। तो इस मुहिम को आप कैसे देखती हैं?
इस मुहिम को मैं बहुत एक स्वच्छ राज और सफल राजनीति के क्षेत्र में बहुत अच्छी तरीके से देखती हूँ। मैं चाह मैं AIPPA को बहुत बहुत धन्यवाद करना चाहती हूँ कि आप विकास की बात करते हैं और लोगों के बीच में ये संदेश फैला रहे हैं कि आप एक राजनीति को एक अच्छी और स्वच्छ छवि देने की कोशिश कर रहे हैं।
जी, बहुत बहुत शुक्रिया AIPPA के मंच पर अपने विचार साझा के लिए। उम्मीद करेंगे कि अगर आप विकास की राजनीति कर रहे हैं तो आप इसमें सफल होंगे।
धन्यवाद।
तो यह है मंजी मंझनपुर के प्रत्याशी बीएसपी की तरफ से, जिन्होंने काफ़ी बेबाकी अंदाज में सिर्फ जहां पूरे देश में धर्म और जात पे राजनीति होती है उनको दरकिनार करते हुए विकास की बातें कर रहे हैं, रोज़गार की बातें कर रहे हैं। ये सब वाकई में अगर ऐसा हो तो देश हमारा फिर से वो सिरमौर बन सकता है। बाकी ऐसे ही तमाम अपडेट्स के लिए आप बने रहिए और देखते रहिए AIPPA। AIPPA यानी All India Progressive Politics Association.